हेलो एवरीवन, आज हम लोग देख रहे हैं अपना vision IAS monthly magazine current affair का August की आईआर का टॉपिक नाइन्थ जो है क्षेत्रीय व्यापार और विकास में पूर्वोत्तर की भूमिका, role of north east in regional trade and development. तो जो हमारा north east आ जाता है जिसमें अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, मणिपुर, नागालैंड ये सब आ जाता है, त्रिपुरा, तो उसका जो उसे पूरे को north east कहते हैं। तो उसका क्या है, ट्रेड और जो डेवलपमेंट है उसमें क्या भूमिका है, ठीक है। तो अब ये न्यूज़ में क्यों है, हाल ही में बांग्लादेश के मोंगला बंदरगाह से होते हुए कोलकाता के अगरतला तक माल ढुलाई के लिए ट्रांसशिपमेंट का सफल परीक्षण किया गया। तो देखिए अभी क्या हुआ है कि बांग्लादेश में मोंगला जो पोर्ट है वहाँ से कोलकाता में अगरतला तक जो है माल ढुलाई के लिए, मतलब सामान पहुँचाने के लिए ट्रांसशिपमेंट का सफल परीक्षण किया गया। अदर फैक्ट क्या है, यह सीमा पारीय ट्रांसशिपमेंट अभ्यास वर्ष 2018 में भारत और बांग्लादेश के बीच हस्ताक्षरित द्विपक्षीय समझौते का परिणाम है। इस समझौते में ट्रांसशिपमेंट की सुविधा प्रदान करने और मोंगला और चटगांव बंदरगाहों के उपयोग हेतु सहमति दी गई है। तो ये स्टार्ट क्यों हुआ है, क्योंकि क्या है, वर्ष 2008 में भारत और बांग्लादेश में आपस में द्विपक्षीय समझौता हुआ था। इसके लिए इस समझौते में ट्रांसशिपमेंट की सुविधा प्रदान करने और मोंगला और जो चटगांव पोर्ट है उनके उपयोग हेतु सहमति दी गई। सड़क मार्ग से कोलकाता और अगरतला के बीच की दूरी 1650 किलोमीटर है, जो जलमार्ग से घटकर 620 किलोमीटर रह जाएगी। अब देखिए अगर सड़क से जाते हैं कोलकाता से अगरतला तक तो आ, क्या है कि दूरी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन अगर जल मार्ग से जाते हैं तो वो दूरी काफ़ी कम हो जाती है, 620 किलोमीटर ही होती है। भारत बांग्लादेश के माध्यम से अपने उत्तर पूर्वी क्षेत्र को क्षेत्र को देश के बाकी हिस्से से जोड़ने की रणनीति पर कार्य कर रहा है। इससे पारगमन लागत और समय दोनों कम होंगे और व्यापार में भी वृद्धि होगी। अगर आप इंडिया का मैप देखेंगे तो अगर हम वेस्ट बंगाल से अगर हमें जाना है, फिर चिकन नेक होती है, छोटा सा रास्ता है, उससे होकर north east जाना है तो काफ़ी लंबा रास्ता पड़ता है। पर अगर हमें बांग्लादेश जो है पारगमन मार्ग दे देता है तो उधर पहुंचना आसान हो जाएगा। तो वो सामरिक दृष्टि से भी आसान होगा और ट्रेड के लिए भी। तो जो भारत बांग्लादेश के माध्यम से क्या करना चाहता है, अपनी उत्तर पूर्वी क्षेत्र को जो है बाकी देश के हिस्से से जोड़ना चाहता है, जिससे क्या है जो हमारा कॉस्ट भी कम होगी और टाइम भी कम लगेगा और ट्रेड भी बढ़ेगा। यह मार्ग अन्य पड़ोसी देशों के साथ भारत की क्षेत्रीय व्यापार को बढ़ावा देने में सहायता प्रदान करेगा और जो अन्य पड़ोसी देश हैं हमारे उनसे भी जो है क्षेत्रीय व्यापार बढ़ेगा इससे। तो जैसे कि आप ये मैप में देख रहे होंगे, एक second, north east India the gateway of the east, ठीक है। आप देख रहे हैं कि अगर हम आ, इंडिया से होते हुए ऐसे जाएंगे तो देखिए कितना लंबा रास्ता है, लेकिन देखिए यहाँ से कितना पास पड़ रहा है, है ना। अगर हमें यहाँ पे जाना है तो आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर हमें अगर रूट मिल जाए तो काफ़ी जल्दी हम पहुँच सकते हैं। तो इस तरीके से होता है। फिर हम देखिए north east जगह बाकी देशों में जो पड़ोसी देश हैं वहाँ भी जा सकते हैं।
तो ये बता रहे हैं क्षेत्रीय व्यापार और विकास में पूर्वोत्तर नॉर्थ ईस्ट रीजन की क्षमता। सामरिक अवस्थिति, चिकन नेक या सिलीगुड़ी गलियारा पूर्वोत्तर में भारत का प्रवेश द्वार है। इसी क्षेत्र में भारत अपने पड़ोसियों के साथ सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को साझा करता है। भारत को उभरती चीन केंद्रित व्यवस्था का प्रतिरोध करने में भी सक्षम बनाता है। तो आप इसमें देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये वाला जो रीज़न है, एक सेकेंड, वन सेकेंड, ये वाला जो रीज़न है छोटी सी आपको दिख रहा होगा, ये होता है चिकन नेक, ठीक है। अगर चाइना इसको रोक, इसको बंद कर दे तो देखिए हम अपने north east तक ही नहीं पहुंच पाएंगे। तो इसको चिकन नेक या सिलीगुड़ी गलियारा कहते हैं। ये क्या है, north east में भारत का प्रवेश द्वार है, ठीक है। और ज़्यादातर जो भी पड़ोसी हैं उनके साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी है। तो उभरती चीन केंद्रित व्यवस्था का प्रतिरोध करने में भी सक्षम बनाता है ये, ठीक है। तो ये हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मतलब north east तक पहुंचना। और उसके बाद विभिन्न इनपुट संसाधनों से संपन्न क्षेत्र, north east रीजन सामाजिक विविधता और सांस्कृतिक समृद्धि, भौतिक संभावित ऊर्जा आपूर्ति केंद्र, मानव किफ़ायती श्रम और प्राकृतिक खनिज एवं वन संपदा से संबंध है, संपन्न है। तो देखिए जो हमारा north east है वो उधर पे काफ़ी संसाधन है, तो उन सबसे भी हमें फ़ायदा है। अब देखिए भारत के लिए पूर्व के देशों में प्रवेश द्वार के रूप में north east रीजन, ठीक है। तो देखिए north east रीजन से क्या होगा, मेकोंग गया गंगा सहयोग जो है उसमें हमें फ़ायदा होगा। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन सार्क, ठीक है, ठीक है। और उसके बाद जो आसियान है, दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संगठन, वहाँ तक पहुँचने में, ठीक है। एशिया व्यापार, एशिया प्रशांत व्यापार समझौता ए पी आपटा, ठीक है, ग्रेटर मेकोंग सब रीजन, दक्षिण एशियाई उप क्षेत्रीय आर्थिक सहयोग, बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी पहल, बिम्स्टेक, पूर्वी एशिया सम्मेलन आसियान प्लस सिक्स, ठीक है। क्षेत्रीय सहयोग के लिए Bangladesh, China, India, Myanmar, B C I M forum, ठीक है। तो इतने सारे जो हमारे संगठन हैं इन सब में क्या है, north east का इम्पोर्टेंस बढ़ जाता है इनके सब सहयोग बढ़ाने के लिए इनके साथ। और आप जो ये मैप देख रहे हैं इसको ध्यान से देखिए, आप इसमें जो भी इम्पोर्टेंट आपको चीज़ें दिख रही है आप देख सकते हैं। कोलकाता से आप जा, कोलकाता पोर्ट से आप देख रहे हैं कि फिर हम चटगांव तक है, है ना। फिर उसके बाद त्रिपुरा, आप ये पूरा इसको, और ये ये वाला जो एरिया है, वन सेकेंड, आप देख सकते हैं यहाँ पे कलादान मल्टी ट्रांजिट प्रोजेक्ट, ठीक है, जो हमारा म्यांमार में जा रहा है, ठीक है, सितवे पोर्ट तक। तो आप ये जो भी दिया हुआ है ना उसको आप अच्छे से देखिए कौन कौन सी चीज़ यहाँ पर हमें दी हुई है। इसके बाद हम देखते हैं विशाल कृषि क्षमता, उपजाऊ मृदा अन्य कृषि जलवायु परिस्थितियों के कारण north east रीजन में कृषि व्यापार की भारी संभावना है। तो यहाँ पर क्या है कि एग्रीकल्चर की भी काफ़ी अच्छी संभावनाएं हैं। क्षेत्रीय स्थिरता के लिए अनिवार्य शर्त, भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र की इसके पड़ोसी देशों के साथ कनेक्टिविटी है। ये कनेक्टिविटी इस क्षेत्र के आर्थिक विकास के लिए क्षेत्रीय केंद्र और विकास केंद्र के रूप में कार्य कर सकती है। इससे north east रीजन की क्षेत्रीय आर्थिक असमानता कम होगी और समृद्ध स्थिरता सुनिश्चित होगी। देखिए north east क्या है हमारा, एक तो सारे पड़ोसी देशों से जुड़ा हुआ है, इसलिए इसकी क्षेत्रीय स्थिरता बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और दूसरी बात है कि यहाँ पर डेवलपमेंट कम हुआ है, तो सरकार को ज़्यादा ज़्यादा डेवलपमेंट की कनेक्टिविटी बढ़ने से क्या है, असमानता कम होगी और समृद्ध स्थिरता सुनिश्चित होगी। ठीक है, यह कनेक्टिविटी इस क्षेत्र के आर्थिक विकास के लिए क्षेत्रीय केंद्र और विकास केंद्र के रूप में कार्य कर सकते हैं। यहाँ पे डेवलपमेंट बढ़ सकता है जिससे हमारी आर्थिक असमानता कम होगी। नॉर्थ north east region की क्षमता का दोहन करने में चुनौतियाँ। अब क्या चुनौतियाँ हैं? आंतरिक और बाहरी सुरक्षा संबंधी चुनौतियाँ। विद्रोही उग्रवादी भारतीय सेना से बचने के लिए अक्सर कमजोर सीमाओं का उपयोग करते हैं। वे सशस्त्र विद्रोह, अलग संघीय राज्यों और स्वायत्त इकाई की मांग और निर्जातीय संघर्षों को बढ़ावा देते हैं। अब north east की जो क्षमता है, मतलब वहाँ संसाधन है, लेकिन उनका जो दोहन है, मतलब उनका यूज़ करने में क्या प्रॉब्लम्स है, तो देखिए वहाँ पर क्या है, बहुत विद्रोही उग्रवादी समूह है, तो वहाँ पे आंतरिक और बाहरी सुरक्षा संबंधी चुनौतियाँ हैं। जो ये विरोधी और उग्रवादी होते हैं वो क्या करते हैं कि अक्सर कमज़ोर सीमाओं का यूज़ करते हैं भारतीय सेना से बचने के लिए, मतलब म्यांमार साइड चले गए ऐसे, ठीक है। और ये क्या करते हैं, सशस्त्र विद्रोह करते हैं, अलग संघीय राज की मांग करते हैं, स्वायत्त इकाई की मांग करते हैं, निर्जातीय संघर्ष संघर्ष को बढ़ावा देते हैं। आपूर्ति श्रृंखला संबंधी बाधाएं। दक्षिण पूर्व एशिया के साथ मूल सांस्कृतिक संबंधों के बावजूद बुनियादी ढांचे और निवेश की कमी के कारण आर्थिक संबंधों में पर्याप्त सुधार नहीं हो सका है। जो हमारा दक्षिण पूर्व एशिया है, ठीक है, हमारे उधर पे देखिए सांस्कृतिक संबंध हैं प्राचीन काल से, लेकिन क्या है कि उस तरफ जाने के लिए बुनियादी ढांचा कम है और इन्वेस्टमेंट की कमी के कारण हमारे अच्छे आर्थिक संबंध नहीं बन पाए हैं, ठीक है। क्षेत्रीय विकास का अभाव। नीति आयोग के अनुसार पूर्वी और दक्षिण पूर्व एशियाई पड़ोसी देशों के साथ भारत के व्यापार में भारत के अन्य क्षेत्रों में उत्पादित वस्तुओं का हिस्सा 95 परसेंट था। north east region क्षेत्र का योगदान केवल पाँच परसेंट था। तो नीति आयोग ने बताया कि जो हमारा पूर्व और दक्षिण पूर्व एशियाई देश हैं, मतलब पड़ोसी हैं, उनके साथ क्या है, भारत के व्यापार में भारत के अन्य क्षेत्रों में उत्पादित वस्तुओं का हिस्सा 95 परसेंट था। तो ये बता रहे हैं कि जो मतलब हमारे दक्षिण पूर्व पूर्वी एशियाई पूर्वी और दक्षिण पूर्व एशियाई देश हैं, उनके साथ क्या है, भारत के जो दूसरे क्षेत्र है उनका व्यापार में हिस्सा 95 परसेंट था, लेकिन north east region क्षेत्र का व्यापार में उनके साथ हिस्सा सिर्फ फाइव परसेंट था, बहुत कम था, साथ जबकि वो सबसे ज़्यादा पास है। साथ ही अन्य राज्यों की तुलना में north east region में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई प्रभाव भी बहुत कम है, तो यहाँ पे एफडीआई प्रभाव भी कम है। अब देखिए सीमा पारीय अनौपचारिक व्यापार की प्रधानता, कमजोर सीमाएं, क्षेत्रीय स्तर पर आपूर्ति श्रृंखला संबंधी बाधाएं, सीमा शुल्क, आप्रवासन मंजूरी में देरी, औपचारिक अनौपचारिक व्यापार में वृद्धि के मूल कारण है, ठीक है। तो क्या है कि कमजोर सीमाएं हैं पहली बात है ना, और क्या है क्षेत्रीय स्तर और आपूर्ति श्रृंखला संबंधी बाधाएं, ठीक है, सप्लाई चेन नहीं है अच्छी सी, सीमा शुल्क या आप्रवासन मंजूरी में देरी, ठीक है, इसके कारण क्या है अनौपचारिक व्यापार की वृद्धि, अनौपचारिक व्यापार की वृद्धि के मूल कारण है।
तो अनौपचारिक व्यापार ज़्यादा होता है सीमा पार ये, ठीक है, औपचारिक से। इसके अलावा लोगों की भाषा और सांस्कृतिक एक एकरूपता के कारण कानून प्रवर्तन एजेंसियों को ऐसे अनौपचारिक व्यापार का पता लगाने में भी कठिनाई होती है। अब देखिए जो north east है उसके बाद का जो क्षेत्र है म्यांमार, उन लोग की मतलब भाषाई और सांस्कृतिक एक एकरूपता है उनमें, तो उसके क्या कारण क्या है, जो कानून प्रवर्तन एजेंसी है उनको ऐसे अनौपचारिक व्यापार का पता लगाने में प्रॉब्लम हो जाती है। चीनी प्रभाव, भारत का पड़ोसियों के साथ व्यापार और निवेश चीना की, चीन की तुलना में नगण्य है। उदाहरण के लिए चीन बांग्लादेश का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है। देखो चाइना क्या है, सबके साथ बहुत ज़्यादा ट्रेड में आगे रहता है, तो जो भारत के पड़ोसी देश हैं उन सबका व्यापार इन्वेस्टमेंट चीन की तुलना में भारत का बहुत कम है, ठीक है, ज़ीरो समझ लीजिए, नगण्य। उदाहरण के लिए चीन जो है वो बांग्लादेश का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है। क्षेत्रीय व्यापार और विकास में north east रीजन की क्षमता का दोहन करने की आगे की राह, सीमा सुरक्षा को मजबूत करना। उदाहरण के लिए अस्थिर कश्मीर घाटी में भारतीय सीमा सुरक्षा बल इसराइल द्वारा विकसित स्मार्ट फेंसिंग सिस्टम और निगरानी रडार तकनीक का उपयोग कर रहे हैं। north east रीजन की सीमा सुरक्षा के लिए भी इसी का उपयोग किया जा सकता है, ठीक है। तो अब ये बता रहे हैं कि क्षेत्रीय व्यापार और विकास में जो है north east रीजन की जो क्षमता है उसका दोहन कैसे कर सकते हैं। तो पहले है कि सीमा सुरक्षा मजबूत करिए, ठीक है। सीमा जैसे कि जो हमारा कश्मीर घाटी है, ठीक है, उसके लिए क्या है, इसराइल की जो एक टेक्निक है स्मार्ट फेंसिंग सिस्टम वो लगा रहे हैं, निगरानी रडार तकनीक है, तो वो हम इस सीमा के लिए भी कर सकते हैं। राजनीतिक स्थिरता सुनिश्चित करना, नागा राजनीतिक संघर्ष, असम और अन्य पहाड़ी राज्यों के बीच विद्यमान अंतर्राज्यीय सीमा विवादों का पारदर्शी तरीके से समाधान किया जाए किया जाना चाहिए। अब देखिए ये जो north east के बहुत से जो वो हैं राज्य, वो क्या है, आपस में भी उनमें बहुत सारे विवाद हैं, तो उन विवादों का पारदर्शी तरीके से समाधान किया जाना चाहिए। कनेक्टिविटी संबंधी परियोजनाओं को परियोजनाओं को तेज करना, सभी सीमा पार मल्टी मॉडल परिवहन तंत्रों को बिना किसी देरी के पूरा किया जाना चाहिए, ठीक है। तो जितने भी मतलब आवाजाही को ठीक करने के लिए जो मल्टी मॉडल परिवहन तंत्र हैं, ठीक है, उनको जल्दी पूरा करना चाहिए। मतलब योजनाओं में देरी भी बहुत दिक्कत करती है। यह भी ज़रूरी है कि मल्टी मॉडल गलियारे स्थानीय और ग्रामीण बाजारों और लॉजिस्टिक्स से जुड़े हों, ठीक है। इससे स्थानीय समुदाय और व्यवसाय को भी व्यापक लाभ मिल सकता है। तो ये जो मल्टी मॉडल जैसे कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट जो मैंने आपको भी दिखाया था मैप में, तो ये जो प्रोजेक्ट्स हैं वो क्या है, जो स्थानीय और ग्रामीण बाजार है उनसे जुड़े होने चाहिए ताकि उन्हें भी लाभ हो। अब ये देख लेते हैं भारत की अन्य सीमा पारीय कनेक्टिविटी पहले क्या है। कलादान मल्टी मॉडल पारगमन परिवहन सुविधा, ये भारत और म्यांमार के मध्य एक समुद्र, नदी व भूमि आधारित परिवहन प्रणाली। ये पहले समुद्री परिवहन के माध्यम से भारतीय बंदरगाहों को म्यांमार के सितवे बंदरगाह से जोड़ती है और फिर नदी परिवहन और सड़क मार्ग के माध्यम से मिजोरम को जोड़ती है।
तो देखिए हमारी म्यांमार के साथ है कलादान मल्टी मॉडल पारगमन परिवहन सुविधा, ठीक है, आ, ये है। तो ये क्या है, एक समुद्र, नदी और भूमि, मतलब इन तीनों उस पर हमें परिवहन प्रणाली बनानी है, ठीक है। तो ये क्या है कि समुद्री परिवहन के माध्यम से भारतीय जो पोर्ट है उनको म्यांमार के सितवे बंदरगाह से जोड़ती है, और फिर जो नदी परिवहन है, मतलब नदी के रास्ते या सड़क मार्ग के माध्यम से मिजोरम भारत को जोड़ती है, जैसे कि हमने यहाँ पर देखा, ठीक है, मैं आपको बताया था, आप इसमें देख सकते हैं सितवे पोर्ट से फिर ये मिजोरम को जोड़ रही है यहाँ पे। यह है Kaladan multi modal project, Sittwe port पे जोड़ रही है और फिर आगे ये मिजोरम को जोड़ रहा है। इसके बाद देखते हैं म्याम भारत म्यांमार थाईलैंड त्रिपक्षीय राजमार्ग परियोजना, तेरह सौ साठ किलोमीटर लंबा ये सीमा पार परिवहन नेटवर्क मोरे भारत को बागान म्यांमार से जोड़ते हुए माई सॉट थाईलैंड से जुड़ जाएगा, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा है, इसमें आप देखिए देखिए, ठीक है। तो भारत म्यांमार थाईलैंड त्रिपक्षीय राजमार्ग परियोजना है, तो इसमें क्या है, जो हमारा नेटवर्क है वो मोरे भारत को बगान म्यांमार से जोड़ते हुए माइसोर थाईलैंड से जुड़ेगा। मेकोंग भारत आर्थिक गलियारा, इस गलियारे में Ho Chi Minh sorry Ho Chi Minh Vietnam, Bangkok Thailand, Phnom Penh Cambodia, Dawei Myanmar और चेन्नई भारत को जोड़ने का प्रस्ताव किया गया है। एक है स्टिलवेल रोड, ले, लेडो रोड और वर्मा रोड। यह भारत के लेडो असम को म्यांमार से होते हुए चीन के कुनमिंग यूनान प्रांत से जोड़ने वाला ओवर लैंड रोड है। ध्यातव्य है कि लेडो रोड को द्वितीय विश्व युद्ध के समय जापान के विरुद्ध चीन को सहायता पहुंचाने के लिए बनाया गया था। एक ये प्रोजेक्ट है। एक चीन दिल्ली हनोई रेलवे लिंक है। यह म्यांमार, थाईलैंड, मलेशिया और सिंगापुर होते हुए भारत को वियतनाम से जोड़ने हेतु प्रस्तावित है। एक है तामू कलेवा कलेमियो मैत्री सड़क। यह म्यांमार के सांगिंग क्षेत्र में तामू के कलेमियो तक 160 किलोमीटर की क्रॉस बॉर्डर सड़क है। यह भारत म्यांमार थाईलैंड त्रिपक्षीय राजमार्ग का हिस्सा है। एक है म्यांमार में री टिडिम रोड। यह म्यांमार के चिन प्रांत में री से टिडिम तक 80 किलोमीटर की क्रॉस बॉर्डर सड़क है। एक है बांग्लादेश, चीन, भारत और म्यांमार BCIM आर्थिक गलियारा है। ये चीन के कुनमिंग को म्यांमार और बांग्लादेश से होते कोलकाता से जोड़ने वाला सीमा पार परिवहन नेटवर्क है। तो ये सारी योजनाएँ प्रस्तावित हैं। तो देखिए ये जो टॉपिक्स कर रहे हैं इनको करने से हमारा सिर्फ current affairs नहीं हो रहा, हमारा एक तरीके से आईआर भी हो रहा है, क्योंकि आईआर के बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इसमें आ रहे हैं हमारे। देखिए उत्पादन के जो north east रीजन को कृषि प्रसंस्करण, बागवानी, वस्त्र उद्योग जैसे उद्योगों के लिए प्राकृतिक रूप में बढ़त हासिल है। इन उद्योगों को रोजगार आधारित रणनीति का उपयोग करके प्रस्तावित किया जाना चाहिए, ठीक है। तो जो north east रीजन है उसको क्या है, कृषि प्रसंस्करण, बागवानी, वस्त्र उद्योग जैसे उद्योगों के लिए एक प्राकृतिक प्राकृतिक रूप से बढ़त हासिल है, मतलब इनमें वो आगे है। तो इन उद्योगों को रोजगार आधारित रणनीति का उपयोग करके विस्तारित किया जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, रोजगार आधारित रणनीति अपनानी चाहिए। साथ ही रबर के उत्पाद, फार्मास्यूटिकल, पेट्रोलियम उत्पाद, सीमेंट जैसे अन्य उद्योगों को स्थापित करने के लिए भी संभावनाओं का पता लगाया जाना चाहिए। तो इन सबको वहाँ पर लगाने की जो संभावना है उसका पता लगाना चाहिए। विकास में लोगों की भागीदारी, कनेक्टिविटी में वृद्धि, जैसे सुदूर गाँवों में रेलवे की शुरुआत आदि के कारण इस क्षेत्र में देश के अन्य भागों से लोगों के आगमन में वृद्धि होगी। इस इस आगमन से स्थानीय आबादी में भय और आशंकाओं को बढ़ने की संभावना है। इस भय और आशंका को समझने के साथ, समझने के लिए उनके साथ संवेदीकरण कार्यक्रम को प्रारंभ किया जाना चाहिए। देखिए, अब ये यहाँ पर हमें बता दें कि जैसे अगर लोग आएंगे तो क्या है, north east में भय और आशंका बढ़ सकती है, ठीक है, लोग बाकी जगह से लोग आने से, क्योंकि जब समृद्धि होगी तो और जगहों से भी आएंगे लोग, है ना, नौकरी वोकरी के लिए। तो क्या है, एक संवेदीकरण कार्यक्रम वहाँ के लिए बनाया जाना चाहिए। मानव संसाधन को मजबूत बनाना, अधिकारियों, उद्यमियों, व्यापारियों के लिए क्षमता निर्माण करने से क्षेत्र में गुणवत्ता एवं वितरण सेवाओं में सुधार करने में मदद मिलेगी, ठीक है। तो क्षमता निर्माण होना चाहिए इन सब का। और क्या है, शीर्ष उद्योग संघों द्वारा सहायता प्राप्त राज्य स्तरीय व्यापार संवर्धन संवर्धन केंद्र की स्थापना की जानी चाहिए, ठीक है। जो शीर्ष उद्योग संघ है उनके द्वारा सहायता प्राप्त राज्य स्तरीय व्यापार संवर्धन संवर्धन केंद्र की स्थापना की जानी चाहिए। यह इस क्षेत्र में क्षमता निर्माण के लिए सही कदम हो सकता है। तो ये सारे हम कदम उठा सकते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.